हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप मैं नेहा दमायास चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं आज की वीडियो में गाइस मैं आपको अरोमा मैजिक के एरोमेटिक स्किन टोनर के बारे में रिव्यू दोंगी इसके बारे में बताऊंगी किस टाइप का प्रोड़क्ट है और इसको किस तरीके से यूज किया जाता है तो गाइस सबसे पहले अपने इसकी पैकेजिंग की बात करते हैं तो यह एक ट्रांस्पेरेंट प्लास्टिक की मजबूत बोटल दी हुई है जिसका मैं लिक्विड आपको बिल्कुल किलियर दिखाई दे रहा है काफी अच्छी इसकी पैकेंग के गई है और इसका जो नेट वॉल्यूम है वह हंटलेट एमेल और इसका सेलिंग प्राइज है 115 रुपे इसको गाइस मैंने अपने नीट पार्लर छेज कीया था और आप इसको अपने किसी भी पार्लर से पचेज़ कर सकते हैं पर आप और लाइन वेस्ट को पर्शेच कर सकते हैं अरोमा के तो काफी अच्छे प्रॉड़क्ट मार्केट में मिलते हैं काफी अच्छा ब्रांड भी है इससे पहले भी मैंने दो वीडियो अरोमा मैजिक के तीन चार वीडियो मैंने इसके अपलोड भी की हैं तो इससे पहले की वीडियो में गाईस म clarity मैंने मैंने आपको Aroma Maisik के MockU raiser cream के बारे में review दिया था तो आज मैं आपको Aroma Maisik के toner का review लेके आएगी हो तो चलिए गाईस के बारे में उपन बात करते हैं तो उल्क काईजं जो आफ पूछेंगे किस स्किन टोन वाले व्यक्तियों के लिए तो गाइज ये और ली स्किन वालों के लिए सबसे ज़्यादा पैश्ट है और ली इसको यूज कर सकते हैं तो इसको घाइस मुझे मेरे पारलरवाली ने मुझे सजेट किया था मुझे काफी अच्छा इसका फायदा भी मिला और इसको चैरे पर मैं सुभे नाने के बाद मुह दोके इससे स्प्रे कर लेती और रात में सोते टाइम भी इसको यूज करती हूँ तो मेरे स्किन पर काफी अच्छा गलो आया और एक तम रेडियन्ट स्किन लगने लगी और इसका जो एक बहुत अच्छा ही गलो आया और मेरा चैरा बिल्कुल साफ हो गया और यह कील मुहासे पोर जो भी होते हैं आपके चैरे पर उन सबको हरताने का काम करता है इसमें आप नाइट में सोते टायम में और सुबह इसको चैरा दोके इसको डेली यूज करने से नेमत रूप से इसको यूज करना है जैसे आपकी स्किन पर बहुत अच्छा एफेक्ट पड़ेगा टोलर के बाद मुक्चराइजर का यूज करना है जैसे आपके कील मुहासे पूरी आपको यही प्रोटक्ट सजेस्ट करूंगी सो गैस प्लीज एक वार इसको यूज करके देखिए सो गैस आज की वीडियो में मैं बस आपको इतना ही बताना चाहूंगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए फ्रेंडों के साथ शेयर कीजि